हाय गाइस, नमस्कार, जय श्री राधे। कैसे हैं आप सभी? I hope अच्छे ही होंगे। आप लोगों के सामने एक न्यूज़ जरूर आई होगी और वह न्यूज़ यह है कि रशिया और यूक्रेन बहुत बड़े लेवल पर फाइट करने के लिए जा रहे हैं। अगर उनके बीच में बहुत बड़े लेवल पर फाइट होती है तो बहुत सारे ट्रेडर्स ने ऐसा माइंडसेट बना लिया है कि मार्केट में खुलते ही वे लोग पुट की खरीदारी करेंगे और मार्केट खुलते के साथ ही बहुत तेजी के साथ नीचे गिरना शुरू हो जाएगा। लेकिन मैं आप लोगों से ये कहना चाहता हूं कि अगर आप भी इस न्यूज़ के बेस पर ये सोच रहे हैं कि मार्केट बहुत तेजी के साथ नीचे गिरने वाला है, मार्केट क्रैश होगा, तो मैं आप लोगों को सतर्क करना चाहता हूं। अब वह सतर्कता आपको बरतनी भी पड़ेगी। अब मैं आपको दिखा देता हूं प्रूफ के साथ कि मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूं। देखो, सीधी सी बात है, इस न्यूज़ के बारे में सब लोग जानते हैं, पूरा वर्ल्ड जानता है। अगर इस न्यूज़ का इम्पैक्ट इंडियन मार्केट पर पड़ना है तो सबसे पहले हमें जाकर क्या देखना होगा, गिफ्ट Nifty देखना होगा, क्योंकि गिफ्ट Nifty हमें ये प्रूफ कर देगा कि मार्केट के अंदर कैसी हलचल होने वाली है। अगर हम गिफ्ट Nifty की बात करें तो गिफ्ट Nifty गाइस यहाँ पर पॉजिटिव है। कितना पॉजिटिव है? 133 पॉइंट पॉजिटिव है और 23,655 के आसपास गिफ्ट Nifty ट्रेड कर रहा है। अब सोचिए और समझिए कि अगर गिफ्ट Nifty के अंदर तेजी है तो हमारा जो इंडियन Nifty है उसके अंदर क्या हमें वीकनेस देखने के लिए मिलेगी? बिल्कुल वीकनेस देखने के लिए नहीं मिलेगी। हमारे इंडियन Nifty के अंदर भी कहीं ना कहीं तेजी देखने के लिए मिलेगी। और गिफ्ट Nifty में अगर इन पॉइंट्स के आसपास आकर अगर क्लोजिंग हमें देखने के लिए मिल जाती है तो कल के दिन हमारा इंडियन मार्केट एक गैप अप ओपनिंग करने के लिए तैयार है। अब यहाँ पर यह समझना है कि गिफ्ट Nifty में जो हलचल हुई है यह किस हद तक सही है। अब इसे समझने के लिए हमें चलना होगा ऑपरेटर की थ्योरी पर। ऑपरेटर को समझना होगा कि ऑपरेटर्स किस तरह की एक्टिविटी बनाकर गए हैं। देखिए, ऑपरेटर्स कौन होते हैं? F I, D I, pro, ये ऑपरेटर्स होते हैं, बड़े इन्वेस्टर होते हैं। आप लोग देख भी सकते हैं, ये जो आप पैसे देख रहे हैं करोड़ में है, लिखा है ना यहाँ पर करोड़। तो यहाँ पर आप लोग ये समझिएगा कि जिसके पास एक बहुत बड़ी अमाउंट, वह एक बहुत बड़े लेवल पर यहाँ पर ऑपरेटर के नाम से जाना जाता है। तो यहाँ पर बात करते हैं सबसे पहले एफआई के कैश मार्केट की। ये एफआई के कैश मार्केट है। एफआई ने कैश मार्केट में से 3411 करोड़ रुपए एग्जिट किए हैं। अब आप लोग ये समझ लीजिए सबसे पहले कि जो कैश मार्केट होता है ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है। अगर एफआई कैश मार्केट से पैसे को एग्जिट कर रहे हैं तो इसका मतलब है कि वह मार्केट को लेकर पॉजिटिव नहीं है, मार्केट को अपसाइड ले जाने के लिए तैयार भी नहीं है। तो मार्केट क्या करेगा, या तो मार्केट कंसोलिडेशंस में आ जाएगा या मार्केट के अंदर हमें वीकनेस देखने के लिए मिल जाएगी, है ना। अब यहाँ पर दूसरा ऑप्शन ये आता है कि अगर ये कैश मार्केट में पॉजिटिव हो जाते तो मार्केट के अंदर सर हमें तेजी भी देखने के लिए मिल जाती। अगर मार्केट नीचे गिरता तो वापस से एफआई मार्केट को संभालने की तैयारी करते।
अगर आप यहाँ पर डीआई का कैश मार्केट देखेंगे तो डीआई का कैश मार्केट यहाँ पर पॉजिटिव है, लेकिन अग-, अगर आप एक चीज और देखें इस डेटा में, प्रीवियस डेटा को देखें तो डीआई हर बार मार्केट के अंदर लगातार खरीदारी कर रहे हैं। आप देखेंगे काफी बड़े-बड़े लेवल पर डीआई खरीदारी कर रहे हैं, लेकिन क्या डीआई के खरीदारी करने से मार्केट के अंदर हमें तेजी देखने के लिए मिल रही है? नहीं मिल रही है। और एफआई ने पिछले डेढ़ महीने से लगातार अपने पैसे को एग्जिट किया है, उन्होंने इन्वेस्टमेंट किया ही नहीं है। जैसे ही एफआई पॉजिटिव होंगे आप समझ लेना कि मार्केट का ट्रेंड चेंज है, अब मार्केट तेजी के साथ ऊपर चलने के लिए तैयार है। फिर वही सिनेरियो बनेगा बाय ऑन डिप का। क्लियर। अब यहां पर हमें कैश मार्केट देख के समझ में आता है कि हाँ वीकनेस है। क्लियर। अब यहां पर हमें यह भी समझना है कि हम क्या करते हैं, हम लोग ऑप्शन ट्रेडिंग करते हैं। कहाँ करते हैं सर? इंडेक्स में करते हैं। तो ये एफआई का इंडेक्स ऑप्शंस डेटा है। अगर आप इसको देखेंगे तो 11,111 करोड़ रुपए एग्जिट किए हैं। कितनी सुंदर यहाँ पर अमाउंट को वो एग्जिट करके गए हैं, 11,111, शगुन अमाउंट हो गया। तो यहाँ पर ये जो पैसा एग्जिट किया गया है ये भी आपको डीपली समझना पड़ेगा कि कौन से इंडेक्स से ये पैसा एग्जिट किया गया है। तो यहाँ पर एक बार इंडेक्स देख लेते हैं इस पर क्लिक करने के बाद। तो यहाँ पर अगर हम देखते हैं तो इन्होंने जो एग्जिट किया है वह कहाँ से एग्जिट किया है? Nifty फाइनेंशियल सर्विस, यानी कि फाइनेंस Nifty से ये है काफी बड़ी अमाउंट को एग्जिट करके गए हैं। ठीक है। और अगर हम यहाँ पर देखें तो बाकी इंडेक्स में क्या हुआ है, Nifty फिफ्टी के अंदर इन्होंने 17,616 करोड़ रुपए की खरीदारी की है। अब क्या करें, क्या मार्केट के अंदर Nifty फिफ्टी में हमें तेजी देखने के लिए मिलने वाली है? ठीक है। और अगर बैंक Nifty की बात करें तो बैंक Nifty में अब एफ आई भी वीक हो गए हैं। ठीक है। रिटेलर्स तो हुए ही वीक क्योंकि प्रीमियम्स महंगे हो गए, मंथली एक्सपायरी में चला गया बैंक Nifty, तो यहाँ पर एफ आई भी ज़्यादा इंटरेस्टेड नहीं है। देखो Nifty फिफ्टी में क्या है, 17,616 करोड़ रुपए की एंट्री, और अगर आप बैंक Nifty में देखोगे तो बैंक Nifty में केवल और केवल 629 करोड़ रुपए की एंट्री। बहुत डिफरेंस है सर, बहुत बड़ा। अब देखिए डेटा तो वीक है, लेकिन इस डेटा को एक बार और हम बारीकी से समझते हैं। अब यहाँ पर एक ऑपरेटर मिस है, वह कौन सा यहाँ पर मिस आउट है? प्रो। हमें प्रो के डेटा को समझना होगा, तो प्रो के डेटा को एक बार समझ लेते हैं। देखिए अगर आप यहाँ पर देखेंगे एफआई, प्रो और क्लाइंट। अब आप लोगों को पता है क्लाइंट की कैटेगरी में कौन-कौन आता है। क्लाइंट की कैटेगरी में सिर्फ आते हैं आप और हम। अब यहां पर आपको यह समझना है कि जो क्लाइंट है वह हमेशा अपोजिट रहेगा किसके, ऑपरेटर के।
अगर आप यहाँ पर क्लाइंट का डेटा देखेंगे इंडेक्स ऑप्शंस का, तो आपको समझ में आ जाएगा कि क्लाइंट यहाँ पर क्या कह रहे हैं। वह ये कह रहे हैं कि कॉल ऑप्शंस में स्ट्रॉन्ग बियरिश है और पुट ऑप्शंस में क्या है, स्ट्रॉन्ग बुलिश है। यानी कि जितने भी रिटेल ट्रेडर्स हैं वह मार्केट के अंदर सोच रहे हैं कि अभी मार्केट तेजी के साथ नीचे गिरने वाला है। अब यहाँ पर अगर आप इस डेटा को और डीपली समझेंगे तो यहाँ पर चलते हैं हम प्रो के डेटा को समझते हैं। ये प्रो का डेटा है। प्रो यहाँ पर पुट ऑप्शंस में क्या है, माइल्ड बियरिश है और कॉल ऑप्शंस में क्या है, माइल्ड बुलिश है। अब यहाँ पर देखो कॉल ऑप्शंस में स्ट्रॉन्ग बियरिश हो गए, कौन, यहाँ पर क्लाइंट, क्लियर। और ये जो प्रो है ये इन्होंने क्या किया, कॉल ऑप्शंस में पॉजिटिव हो गए, ठीक है। एक बार हम एफआई को और समझ लेते हैं, क्या एफआई यहाँ पर इंडेक्स ऑप्शंस में कॉल ऑप्शंस में बुलिश है या बेरिश है। तो आप लोग देखेंगे कि इन्होंने भी कॉल ऑप्शंस में दिखाया है कि यह है मीडियम बुलिश है और यहाँ पर पुट ऑप्शंस में क्या है, मीडियम बियरिश है। तो आप लोगों को शायद समझ में आ गया होगा कि रिटेल ट्रेडर के साथ कल के दिन क्या होने वाला है। अगर धोखे से मार्केट कल के दिन गैप अप ओपनिंग करके चला गया और जिन लोगों ने कल यहाँ पर पुट की खरीदारी करके होल्ड किया होगा, जिसे हम लोग बीटीएसटी बोलते हैं, बाय टुडे सेल टुमारो, उनकी किस तरीके से बैंड बजने वाली है मार्केट के ओपनिंग होते ही। अगर मार्केट ने यहाँ पर 100 से 150 पॉइंट की तेजी दिखा दी तो इस बात को गांठ बांध लेना कि मार्केट के अंदर जो भी प्रीमियम्स उन्होंने बाय किया होगा वह 50% पर आ जाएगा, यानी कि 50% का लॉस, 1 लाख रुपए का इन्वेस्टमेंट किया, 50,000 रुपए का लॉस। तो अब आप लोगों को क्या करना है, अब आप लोगों को यह समझना है कि जो ऑपरेटर है वह तो मार्केट को लेकर पॉजिटिव है, ठीक है, और जो यहाँ पर रिटेलर है, रिटेलर है यहाँ पर ऑपरेटर्स के अपोजिट, वह बियरिश है। तो मार्केट के अंदर क्या होगा, मार्केट के अंदर होगा ट्रैप। अब आपने उस ट्रैप को समझना है, वह ट्रैप कहां पर समझेंगे, वह ट्रैप समझेंगे आप चार्ट पर। अब चार्ट पर जाने से पहले मैं आपको दो चीजें बताता हूं। पहली चीज क्या है, टेलीग्राम लिंक, ठीक है, जो डिस्क्रिप्शन में है, आप उस पर क्लिक करना और क्लिक करने के बाद आपको एक बड़ी अपॉर्चुनिटी मिलेगी। अब बड़ी अपॉर्चुनिटी क्या है कि आपको बहुत ज़्यादा सपोर्ट मिलेगा हमारी तरफ से। जो आप मार्केट में लगातार लॉस पर लॉस किए जा रहे हैं, हम उस लॉस को कहीं ना कहीं कंट्रोल कराएंगे, आपके इमोशंस को कंट्रोल करना सिखाएंगे, आपको ये बताएंगे कि डिसिप्लिन के साथ मार्केट में कैसे काम किया जाता है, अगर आप सिर्फ उस लिंक पर क्लिक कर लेते हैं तो। दूसरा ऑप्शन मैं आपको ये देता हूं, वह है ऑप्शंस ट्रेडिंग को सीखने का। अगर आप ऑप्शन ट्रेडिंग वाकई में ही सीखना चाहते हैं, इस मार्केट के अंदर लगातार स्ट्रगल पर स्ट्रगल कर रहे हैं, आप नहीं जानते हैं कि मार्केट के अंदर कैसे आप सक्सेसफुल हो सकते हैं, ऑप्शन ट्रेडिंग से कैसे एक प्रॉफिट जनरेट किया जाता है, कैसे एक राइट एंट्री बनाई जाती है, कैसे एक राइट एग्जिट बनाया जाता है, तो सर आप ऑप्शन मास्टरी को पकड़ लीजिए। ऑप्शन मास्टरी आपके लिए क्या है, संजीवनी बूटी है।
अगर आपने ऑप्शन मास्टरी को समझ लिया तो सर मैं आपको गारंटी देता हूं फिर आपको दुनिया के किसी वीडियो को देखने की जरूरत नहीं है। इसके अंदर आपको ऑप्शन ट्रेडिंग का सारा निचोड़ बताया गया है, ठीक है, और इसके अंदर आपको डीपली समझाया गया है। एक पाँच साल का बच्चा भी ऑप्शन मास्टरी की मदद से सर ऑप्शन ट्रेडिंग में प्रॉफिट जनरेट कर सकता है। तो आप लोग सोचो कि आप लोग कर सकते हो या नहीं कर सकते हो। मैं ये बोलता हूं कि अगर वाकई में कुछ जिंदगी में सपने देखे और उन सपनों को हकीकत में बदलना है तो ऑप्शन मास्टरी के साथ आप कम्युनिटी ज्वाइन कर सकते हैं। अगली चीज क्या है, देखो अब अगर ट्रेडिंग से हटके अगर बात की जाए तो वह आते हैं स्टॉक। अगर आपको वेल्थ बनानी है, अमीर बनना है, तो उसके लिए आपको स्टॉक मार्केट को सीखना होगा। स्टॉक के बारे में नॉलेज आपको पकड़नी होगी कि कौन से स्टॉक को आप खरीद सकते हैं, बेच सकते हैं, कौन सा स्टॉक आपके लिए मल्टी बैगर बन सकता है, कौन से स्टॉक में आप एक अच्छा खासा प्रॉफिट जनरेट कर सकते हैं। सर ये डीपली नॉलेज भी मैं आपको कहाँ सिखाने वाला हूँ, ऑलराउंडर में सिखाने वाला हूँ। ऑलराउंडर का एक सबसे बड़ा बेनिफिट है जो मुझे लगता है, वह क्या है, मैंने इसके अंदर आपको ऑप्शन मास्टरी भी दे दिया, मैंने इसके अंदर आपको सर स्टॉक का नॉलेज भी दे दिया, मैंने आपको इसके अंदर म्यूचुअल फंड्स भी बता दिए, मैंने इसके अंदर आपको फॉरेक्स भी बता दिया, तभी तो इसका नाम ऑलराउंडर है। ऑलराउंडर का मतलब समझते हो कि इसके अंदर सब कुछ समा गया। अगर आपको वाकई में स्टॉक मार्केट के बारे में संपूर्ण नॉलेज चाहिए, जीरो टू एडवांस लेवल पर चाहिए, तो आप ऑलराउंडर के साथ आ सकते हैं। दोनों के लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है, आप क्लिक जरूर कीजिएगा और सफलता चाहते हो ना तो मैं ये समझता हूं कि आप क्लिक जरूर करेंगे। अब चलते हैं वापस से कहा Nifty फिफ्टी की तरफ और समझने की कोशिश करते हैं। अब देखिए ये हमारे पास चार्ट है। कल के दिन क्या हुआ था, कल के दिन मार्केट के अंदर हमें फर्स्ट हाफ सेशन में तेजी देखने के लिए मिली, लेकिन उसके बाद मार्केट के अंदर गिरावट देखने के लिए मिल गई। गिरावट भी क्यों आई आप लोग जानते ही हो, रशिया और यूक्रेन की वजह से। अब यहाँ पर क्या विषय बनता है, गिफ्ट Nifty में तेजी है, कैसे काम करें क्या नहीं करें, अब यहाँ पर आपको वो समझना है। देखिए तो गाइस सबसे पहले बात करते हैं Nifty फिफ्टी के बारे में कि Nifty फिफ्टी में हम लोग किस तरीके से ट्रेड कर सकते हैं। देखिए अगर Nifty फिफ्टी की बात की जाए तो Nifty फिफ्टी ने यहाँ पर सबसे पहला अपना लो बनाया था, और यह लो कहाँ बनाया था गाइस, यहाँ पर लो बनाया था Nifty फिफ्टी ने तेईस हजार तीन सौ पचास के आसपास। ये हमारे लिए एक इंपॉर्टेंट जोन है, नंबर है। क्यों इंपॉर्टेंट है, अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो ठीक इसी लेवल के आसपास से मार्केट के अंदर हमें तेजी देखने के लिए मिली थी। अब यहाँ पर क्या व्यू बनाकर ट्रेडर्स बैठे हैं, वह ये व्यू बनाकर बैठे हैं कि इन्होंने इसी लेवल पर आकर कॉल की खरीदारी की है।
स्टॉप लॉस यहाँ पर लगाए हुए हैं। इनका व्यू यह क्लियर है कि मार्केट के अंदर इसी लेवल से हमें तेजी देखने के लिए मिलेगी। लेकिन मैं आप लोगों को यह बता दूं कि जो ऑपरेटर होता है वह जो रिटेल ट्रेडर को मार्केट से आउट करता है, दो ही कंडीशन पे आउट करता है। या तो वह उसके एसएल को जब वह ट्रेल करता है तो ट्रेलिंग में उसके स्टॉप लॉस को हिट करता है और उसे आउट कर देता है, या मार्केट के अंदर जो उसका एग्जिट पॉइंट पर स्टॉप लॉस लगा हुआ था वहां तक मार्केट को लेकर जाता है, उसके स्टॉप लॉस को हिट करता है और रिटेल ट्रेडर को मार्केट से आउट कर देता है। तो आप जरा सोचिएगा कि जिस व्यक्ति ने भी इस लेवल्स पर आकर अपनी ट्रेड को होल्ड किया होगा तो उसने स्टॉप लॉस कहाँ लगाया होगा, नीचे लगाया होगा, तो ज्यादा चांस है कि मार्केट इस लेवल का ब्रेकडाउन करेगा। क्लियर है? अब यहां पर क्या करना चाहिए, देखिए दो तीन पॉइंट समझ लीजिए, आपके लिए Nifty फिफ्टी क्लियर हो जाएगा। वह क्या है, सबसे पहले आप यहां पर एक लेवल को मार्क कीजिए। वह लेवल कौन सा आता है गाइस, वह लेवल आता है हमारा यहां पर तेईस हजार छह सौ छियासठ। ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट जोन है। सबसे पहला लेवल हमारे लिए यह निकल कर आता है, स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है, तो हमारे लिए तेईस हजार तीन सौ छियासठ इंपॉर्टेंट जोन हो गया। और स्ट्रॉन्ग लेवल हमारे लिए कौन सा निकल कर आता है, यह निकल कर आता है हमारा तेईस हजार तीन सौ पचास के आसपास। ये हमारे लिए दूसरा इंपॉर्टेंट जोन हो गया। अब मैं यहां पर आपको एक लेवल देता हूं, स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस हमारा कौन सा हो गया, तेईस हजार छह सौ छियासठ, ठीक है। और स्ट्रॉन्ग सपोर्ट हमारा कौन सा हो गया, तेईस हजार तीन सौ पचास। क्लियर है। अब यहां पर एक लेवल आता है, वह कौन सा लेवल आता है, वह आता है यहां पर साइकोलॉजिकल नंबर, यानी कि तेईस हजार पांच सौ। अब यहां पर आपको कैसे ट्रेड करना है, अगर तेईस हजार पांच सौ पचास के ऊपर मार्केट निकलता है, गैप अप ओपनिंग कर देता है, तो हम बाइंग साइड के बारे में सोचेंगे। पहला टारगेट हमारे पास यही होगा तेईस हजार छह सौ छियासठ, ठीक है। और अगर मार्केट क्लोजिंग प्राइस के नीचे ओपनिंग करता है, गैप डाउन ओपनिंग करता है, तेईस हजार चार सौ पचास के नीचे निकलता है, तो हम जाएंगे फिर डाउन साइड के लिए। पहला टारगेट होगा हमारे पास तेईस हजार तीन सौ पचास। इस लेवल का अगर ब्रेकडाउन हो जाता है तो फिर मार्केट अगले लेवल की तरफ जाएगा और वह लेवल होगा यहाँ पर तेईस हजार दो सौ बीस। और अगर Nifty ने तेईस हजार दो सौ बीस का ब्रेकडाउन कर दिया तो हमें और भी बड़े लेवल पर फिर Nifty फिफ्टी में गिरावट देखने के लिए मिलेगी। फिर Nifty हमें ट्रेड करता हुआ दिखाई देगा तेईस हजार के आसपास, जो कि एक साइकोलॉजिकल नंबर है। तो स्ट्रॉन्ग सपोर्ट हमारे पास फिर बचेगा यहाँ पर तेईस हजार। I hope आपको Nifty फिफ्टी क्लियर हो गया होगा कि Nifty फिफ्टी में किस तरीके से ट्रेड करना है। अब चलते हैं एक बार बैंक Nifty की तरफ। बैंक Nifty को समझने की कोशिश करते हैं कि हम कैसे ट्रेड कर सकते हैं। देखिए, अगर हमें बैंक Nifty में ट्रेड करना है तो हमें सबसे पहले इस चार्ट को समझना होगा कि इस चार्ट के अंदर ऐसी क्या मूवमेंट हमें देखने के लिए मिल रही है जिसके बेस पर हम मार्केट के अंदर बाइंग और सेलिंग के बारे में सोच सकते हैं। देखिए अभी तक क्या हुआ है, अगर आप इस लेवल को देखेंगे, यहाँ पर मैं एक लेवल मार्क कर रहा हूँ, वह लेवल कौन सा निकल कर आता है गाइस, वह लेवल आता है उनचास हजार छह सौ पैंसठ। यहाँ से मार्केट के अंदर एक तेजी देखने के लिए मिली थी, ठीक है। मार्केट काफी बड़े लेवल पर अपसाइड की तरफ गया, वापस से मार्केट के अंदर एक गिरावट देखने के लिए मिल रही है। हर सपोर्ट का मार्केट ने ब्रेकडाउन कर दिया है। अब अगला सपोर्ट मार्केट के पास यही है, ठीक है। मार्केट क्या करेगा, अपने सपोर्ट के आसपास आने की तैयारी कर रहा है, ठीक है। आने वाले दो चार दिनों के अंदर क्या हमें देखने के लिए मिलेगा, बैंक Nifty हमें उनचास हजार छह सौ पैंसठ के आसपास ट्रेड करता हुआ नजर आएगा। और मुझे तो ऐसा लगता है कि जितने लोग भी यहाँ पर कॉल की खरीदारी करेंगे, ऑपरेटर यहाँ पर ट्रैप करेगा और वापस से इसी लेवल का हमें ब्रेकडाउन भी देखने के लिए मिल सकता है, ठीक है। तो अब क्या करें, अब मार्केट के अंदर हमारे पास कौन से लेवल्स हैं। मार्केट की क्लोजिंग कहां पर है गाइस, मार्केट की क्लोजिंग है पचास हजार छह सौ छब्बीस, क्लियर है। अब मार्केट ने हमें एक मूवमेंट बनाकर दिया, वह मूवमेंट कौन सा है, देखो अगर आप देखेंगे तो इक्यावन थाउजेंड के आसपास से मार्केट के अंदर हमें bank Nifty में सेलिंग देखने के लिए मिल गई, ठीक है। और मार्केट के अंदर जो अपसाइड का मूवमेंट देखने के लिए मिला था वह कहां से देखने के लिए मिला था, यहां पर पचास हजार चार सौ पचास के ऊपर, ठीक है। यहां से हमें एक अपसाइड का मूवमेंट देखने के लिए मिल गया। अब हमारे पास दो इंपॉर्टेंट लेवल हैं, अगर आप उन लेवल्स को मार्क कर सकते हैं, ठीक है, तो आपको अच्छे लेवल्स कल के दिन देखने के लिए मिल जाएंगे। पहला लेवल कौन सा आता है, स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस की बात कर लेते हैं। स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस हमारे पास आता है सबसे पहला यहाँ पर पचास हजार आठ सौ पचास, ये हमारे लिए एक इंपॉर्टेंट जोन है। आप सबसे पहले इस लेवल्स को मार्क कीजिए। इसके ऊपर अगर मार्केट निकलता है तब हम मार्केट के अंदर बाइंग साइड के बारे में सोचेंगे, लेकिन अगर इसके नीचे मार्केट है तो हम सेल साइड के बारे में सोच सकते हैं और मार्केट में एक अच्छे लेवल्स को पकड़ सकते हैं। क्लियर है। अगर हम स्ट्रॉन्ग सपोर्ट की बात करें कि मार्केट के अंदर स्ट्रॉन्ग सपोर्ट कौन सा है, तो पचास हजार तीन सौ तीस ये हमारे लिए सबसे बड़े लेवल पर स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है। अगर इस लेवल का ब्रेकडाउन हुआ तो फिर आप तैयार हो जाइए कि मार्केट उनचास हजार छह सौ छियासठ के आसपास आपको आता हुआ नजर आने वाला है, ठीक है। तो इस लेवल का ब्रेकडाउन मार्केट के अंदर नहीं होना चाहिए, ठीक है। आप लोग देखेंगे भी कि मार्केट के अंदर पहले इस लेवल का ब्रेकडाउन हुआ था, वापस से फिर हमें रिकवरी देखने के लिए मिल गई, ठीक है। तो मार्केट के अंदर सर ये हमारे लिए एक इंपॉर्टेंट लेवल है, पचास हजार तीन सौ तीस, इस लेवल का ब्रेकडाउन होता है तो हमें वीकनेस देखने के लिए मिल जाएगी। लेकिन मैं आप लोगों को सजेशन देना चाहता हूँ, सजेशन ये है कि आप मार्केट के अंदर अगर सेल साइड की तरफ है तो ग्यारह से बारह बजे तक आप देख सकते हैं। I hope कि फर्स्ट हाफ, हाफ सेशंस में आपको कहीं ना कहीं एक सेलिंग प्रेशर मार्केट के अंदर देखने के लिए मिल सकता है, अगर मार्केट गैप अप ओपनिंग करता है तो, ठीक है। लेकिन अगर आप लेट हो गए, इस अपॉर्चुनिटी का फायदा नहीं उठा पाए, तो मार्केट के अंदर फिर से हमें एक तेजी देखने के लिए मिल जाएगी। I hope आपको क्लियर हो गया होगा कि हम Nifty में और बैंक Nifty में कल के दिन कैसे ट्रेड कर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय श्री राधे। सही है।